नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI10 पर incoming call black screen problem को solve कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है आपको कभी incoming call आते वक्त आपको दोस्तों यहाँ पर incoming call पिक करने का option दिखाई देना चाहिए या तो फिर cut करने का option दिखाई देना चाहिए ठीक है तो उसके जगे पर दोस्तों क्या शो करते हैं black screen शो करते हैं और दोस्तों नहीं आप उसको pick कर पाते हैं और नहीं cut कर पाते हैं तो इस तरह का issue हो रहा है तो आपको भी incoming call पे black screen का issue हो रहा है तो आप इस video को पूरा जरू डेख लेना मैं आपको solution बताऊंगा solution को follow कीजे problem आपका जरूफिक्स हो जागा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यह आप ओनलाइन पेसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाके चेक आउट जरू कर लिजिए तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है अपने फॉन को फास्ट बूट कर लिजिए ठीक है अगर इस तरह का कोई भी इसू हो रहा है पॉर बोटन को हॉल करके रिखिए ठीक अगर देखिए अगर रिस्टार्ट से काम बन जाता है तो ठीक है फास्ट बूट से ठीक है अगर फास्ट बूट से काम नहीं बनते तो दोस्तों जाईए आपने मोबाइल के सेटिंग पर इबाट फोन को अपन करें स्टोरेज पर जाए खेश डेटा जो डिखाई देर उस करना है और clear data पर Click करके Clear all data करके भी 17 що करना है ठीक है उसके बाद back कीजिए और आपको system Launcher दिखाई दे रहे हैं उसमें 클릭 करना है इसको भी फोचम करके okay करना है ग्रेंद देटा पर click करके Clear all data करके okay कर देना है उसके बाद यहां पर permissions होगा सारे permissions अलाओ कीजिए ठीक है सारे permissions आपको अंदर पर जा-जाके allow करना होगा तो जितने भी पर मेशन से पुरा allow कर दीजे थोड़ा सा time यहाँ पर आपको डेना होगा उसके बाद device को restart करें और देखिए आपका incoming call black screen problem solve हो चुका होगा ठीक है तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यह आपर problem को solve कर सकते black screen का जो आपके incoming call पर आ रहे हैं ठीक है तो यह होगा दोस्तों आपके लिए solution मान रिजिए दोस्तों बाई इनी चांस अगर आपको दुबारा से problem आता है टोफिक क्या करें तो जाइए दोस्तों आपने mobile के setting पर आपको दोस्तों उपर में यहाँ पर दिखाई डिया रहा होगा अपडेट का option ठीक है about phone के अंदर पर तो आपको software update कर लेना है software update करने से दोस्तों यहाँ पर आपका इस तरह का issue जो रहते हैं वह fix हो जाते हैं ठीक है तो यह सिंपल सा solution आप follow करके देखे पूरा solution आपको करना है इसके बार आपका जो भी issue है वह fix हो जाएगा और दोस्तों अगर आपकी device पर कोई भी भी जा सकते हैं तो यह सब solution करने के बाद तो दोस्तों आपका जो ब्लेक स्क्रिंग का इश्य वह 100% हो जाएगा ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने वीडियो आचा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं इसके रिलेटेटर पर अगर आपको कोई भी इस्य कोई भी प्राब्लम है तो आप हमें कॉमेंट सेक्षिन पर कॉमेंट कर सकते हैं तैंक्स वो राचिंग